पर दस रुपए एक है मांगो कुछ खाने के लिए उनके पास जाना है और उनसे बुलना है भाईया मुझे कुछ काम देदो यहां पर काम नहीं तो मुझे कम सकम खाने कोई देदो ठीक है करना पर चलो बच्चे हैं भूके सुबे से कुछ पर बोलो जा तुम तो और तुम लग देखना है कितने का दिया क्या क्या गना रहे हैं दाबेरी में पस पैसे नहीं है रहे हैं ऐसे दे सेंगे बात में आना जो कि अधिके वह पैसे निया तो बात में आना कितने खराब हैं देदो कुछ खाने को तको यार भूकिये तुम ने उसकी पैचाती कर दी भाई यार रेकिन बहुत पुराइट तो लोग ने यार इस तरिक तो फ्रेंड्स आपको भी यकिन नहीं हो रहा होगा कि ये बात सच है लेकिन आप देख सकते हैं कि सबा किस तरहां से सड़क पर जो है वो पैसे मांग रही हैं दरसल सबसे पहले उन्होंने अपनी बिल्डिंग की वाचमें से पैसे मांगे उन्होंने पैसे दे दिये लेकि लेकिन इसके बाद वो जाती हैं सड़क पर जहां पर वो कुछ खाने के लिए डबेली बनाने वाले से वो मांगती हैं तो वो उन्हें मना कर देते हैं के पेसे नहीं हैं तो वो मिलेगी भी नहीं तो सबा जो है वो बहुत ज्यादा बेज़द होती हैं और लोटकर कार में आ इसके पास सनी उनका बहुत जादा मजाग बनाते हैं लेकिन फ्रेंड्स आपने ये देखा ये सब रियल तो था लेकिन ये सब एक टास्क का हिस्सा था और बहुत ज्यादा फनी था दरशल सनी और बच्चों के दोरा उन्हें एक टास्क दिया गया था कि वो सारा दिन किस भी काम को नो नहीं कहेंगी जो भी काम सनी और बच्चे कहेंगे उन्हें उस काम में यस कहना है और उस काम को यानि उस टास्क को पूरा करके दिखाना है तो सनी और बच्चों का टास्क यही था कि पहले उन्हें बिल्डिंग के वाच्मेंट से पेसे मांगने है और उसके बा यही तो सभा के विलॉक्स की कौालिटी है यही सभा के विलॉक्स की सुन्दरता है कि वो किसी भी काम में दिखावा नहीं करती है वो सभी चीजे नेचुरली दिखाती है इसी वज़े से लोग सभा को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं कैसी लगती हैं सब आ मुझे पॉमेंट में जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगए दर लाइक करें जेनल को सब्सक्राइब करें